Hello friends, my name is Vipin Singh and I am Inspector of Income Tax in Faizabad, former ASO, Assistant Section Office Officer, Ministry of External Affairs, और उसके पहले accountant in Indian Bureau of Mines Nagpur. तो आज हम यहाँ पे बात करेंगे assistant section officer Ministry of External Affairs यानी विदेश मंत्रालय में उसके जॉब प्रोफाइल, एवरी डिटेल, हर चीज़ की, क्योंकि आपने में से बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि इसका डिटेल वीडियो बनाएं, ठीक है। तो हम डिटेल वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हैं। लेकिन सबसे पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहें। ये चैनल पे सिर्फ जॉब प्रोफाइल ही नहीं बताई जाती है, पढ़ाया भी जाता है, तो आप पढ़ाई भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम सैलरी की बात करेंगे, क्योंकि कुछ लोग केवल सैलरी तक ही देखते हैं, उनको सैलरी से मतलब होता है, बाकी उतनी देर वीडियो देख के बाकी वीडियो छोड़ के चले जाते हैं, बाकी वीडियो छोड़ के चले जाते हैं। तो सैलरी की बात करते हैं, आइए देखते हैं। ये रही सैलरी। देखिए, जब आप इंडिया में पोस्टेड होंगे तो मेनली आपकी पोस्टिंग दिल्ली में होगी। दिल्ली में जो पोस्टिंग होगी उसमें बेसिक आपका रहेगा चौवालीस नौ सौ स्टार्टिंग, ये आपका बेसिक रहेगा। इसमें ये डिटेल दिया हुआ है, वो आप खुद पढ़ लीजिएगा, नहीं वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। ग्रॉस सैलरी आपकी ये आएगी, इन हैंड सैलरी क्या आएगी, इसको इसको ऐड कर दीजिए, इसका दस परसेंट सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, इसमें लगभग बावन सौ होगा, वो सब्ट्रैक्ट करिए। C G G I S, C G H S ये मिला के पाँच छः सौ रुपये तक होते हैं, वो सब्ट्रैक्ट कर दीजिएगा। इनकम टैक्स लगभग दो या तीन हज़ार बैठेगा, वो सब्ट्रैक्ट कर दीजिएगा, तो ये आपको लगभग अट्ठावन हज़ार के आसपास आएगा, सत्तावन अट्ठावन हज़ार के। ये स्टार्टिंग सैलरी होगी आपकी इन हैंड जब आप मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में जाएंगे, दिल्ली में पोस्टिंग होंगे। अब एब्रॉड सैलरी की बात करते हैं आपसे, जब आप एब्रॉड पोस्टेड हो जाएंगे तब। देखो ये है सब कुछ, सारे कंट्रीज का नहीं लिखा गया है यहाँ पे, केवल कुछ कंट्रीज का लिखा गया है। लेकिन मैं फॉरेन अलाउंस जो होता है उसका PDF या तो डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा। अगर आपको चाहिए होगा किस कंट्री का फॉरेन अलाउंस कितना है तो आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे हमने दिया हुआ है, न्यूजीलैंड का फॉरेन अलाउंस ये है, यूएसए का ये है। ऐसे आज की डेट में ये डॉलर में है ये, ठीक है, ये तिहत्तर दशमलव सेवन नाइन आज की डेट का है, एक डॉलर बराबर रुपीज में कन्वर्ट करोगे तो ये आएगा। फिर इसमें बेसिक ध्यान रखना, पिछली स्लाइड में ग्रॉस आपका नहीं जुड़ता, ये नहीं जुड़ता, केवल फॉरेन पोस्टिंग होने पे आपको क्या मिलेगा, फॉरेन अलाउंस मिलेगा और ये मिलेगा, ठीक है।
आपका बेसिक, तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है Foreign Allowance इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करके आया, बेसिक ऐड करोगे तो ये आएगा, ठीक, इस तरह यहाँ पे लिखा हुआ है। अब ये क्या चक्कर है 35% हाइक। देखिए विदेश मंत्रालय में जो कंट्रीज होते हैं उनका क्लासिफिकेशन चार होता है, A plus, A, B, C, hard C, पांच, ठीक। तो हार्ड सी कंट्रीज में जब आपकी पोस्टिंग होगी तो आपको कुछ दूसरे अलाउंस मिलेंगे, सेफ्टी अलाउंस एटसेट्रा एटसेट्रा, तो उसके कारण आपकी सैलरी 35% से बढ़ जाएगी। जैसे पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, सीरिया हो गया, ये सब क्या है, सॉरी बांग्लादेश नहीं, अफगानिस्तान यहाँ पे नीचे है, ये देखिए अफगानिस्तान, नेपाल, ये सब हार्ड सी हैं, तो यहाँ पे आपकी सैलरी बढ़ जाएगी 35% से, तो आपको ये सैलरी मिलेगी, ये यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये, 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 ठीक है। और थंबनेल में यही आपकी सैलरी लिखी हुई है कि 3 लाख तक सैलरी मिलती है, ठीक। तो गुस्सा मत जाना कि 3 लाख लिखा है, हर जगह 3 लाख नहीं मिलती, तो मैक्सिमम हमने लिखा है कि 3 लाख तक मिल जाती है, ठीक। तो ये आप देख लीजिए, इसको नीचे कर देते हैं, ये Foreign Allowance है। बाकी का Foreign Allowance आपको PDF में डाल दिया जाएगा, आपको इच्छा होगी तो डॉलर्स में रहेगा, देख लीजिएगा, रुपी से मल्टीप्लाई करके निकल आएगा, बेसिक ऐड करके पूरी सैलरी, ठीक है। आगे चलते हैं, अब शुरू से हम बात करते हैं कि कैसे MEA में आप जाएंगे ASO के पद पर। उसके लिए आपको एसएससी सीजीएल का एग्जाम देना पड़ेगा, अच्छी रैंक के साथ आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, सब हो जाएगा। फिर जब सब कुछ हो गया तो पुलिस वेरिफिकेशन होगा, ठीक, पीवीआर रिपोर्ट देनी पड़ेगी। इसके अलावा MEA में, केवल ये MEA में और एक दो डिपार्टमेंट में होता है क्योंकि आपको फॉरेन भेजते हैं, सेंसिटिव पोस्टिंग होती है, इसलिए आईबी वाले आपका वेरिफिकेशन करते हैं। आपके अटेस्टेशन फॉर्म में पिछले 5 साल का रिकॉर्ड मांगा जाता है, जहां जहां पे रहेंगे वहां आ जाके आईबी वाले वेरिफिकेशन करेंगे। कई बार आपको पता भी नहीं होता कि आपका वेरिफिकेशन आईबी वाले किए हैं, कई बार क्या अक्सर नहीं पता होता, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि इसमें आईबी वाले भी वेरिफिकेशन करते हैं तो आपकी ज्वाइनिंग थोड़ा सा डिले हो सकता है कंपैरेटिवली सीएसएस की। देखो सीएसएस की ज्वाइनिंग बहुत जल्दी आ जाती है, जॉब मतलब आप पास किए नहीं, रिजल्ट आया नहीं, थोड़े दिन बाद ज्वाइनिंग आ जाती है। इसमें टाइम लगता है क्योंकि इसमें आईबी वाला वेरिफिकेशन भी होता है, ठीक है। जॉब प्रोफाइल पे अगर हम फटाफट आ जाएं तो जॉब प्रोफाइल डेस्क जॉब होती है, कोई फील्ड जॉब नहीं होती है। वर्किंग आवर्स 9 से 5:30, ठीक, 5 दिन काम करना होगा। और जॉब में करना क्या होगा, ड्राफ्टिंग करनी होगी। ड्राफ्टिंग कैसा, मान लो कोई नोट बनाना है, कोई किसी को लेटर भेजना है, तो वो लेटर आपको ड्राफ्ट करना है। कैसे आप करते हैं, बहुत आसान होता है। फाइल होती है, उसको पेपर पढ़िए, अंग्रेजी ठीक ठाक होनी चाहिए, आप उसको देखिए, थोड़े थोड़े पॉइंट्स उठाइए, लेटर बना लिए, ऑफिसर के सामने पुटअप करिए, ऑफिसर उसको अप्रूव करेगा, उसमें करेक्शन करेगा, बहुत आसान होता है, ठीक। अंग्रेजी आपकी ठीक है तो बहुत आसान, ठीक। अब वर्किंग आवर्स के बारे में हमने आपको बता दिया।
इंडिया में जहां आपकी पोस्टिंग होगी वो मेनली चार जगह होगी। कहाँ पे? साउथ ब्लॉक में, जवाहरलाल नेहरू भवन में, शास्त्री भवन में या पटियाला हाउस। जो आपने पटियाला हाउस कोर्ट का नाम सुना होगा, उसी के बगल पटियाला हाउस है, उसी में ऑफिस रहता है इसका। साउथ ब्लॉक कौन सा है? आपने टीवी में अक्सर देखा होगा, फिल्मों में राष्ट्रपति भवन दिखाते हैं, लेफ्ट साइड में साउथ, राइट साइड में नॉर्थ ब्लॉक। तो वो पूरा जो तीन बिल्डिंग रहता है उसमें एक बिल्डिंग साउथ ब्लॉक की है। ये कहाँ पे है? जवाहरलाल नेहरू भवन, यही मेन पोस्टिंग होती है। ये नेशनल म्यूजियम के सामने है, उद्योग भवन मेट्रो स्टेशन से निर्माण भवन की ओर बढ़ेंगे तो ये मिलता है। यहीं पे मेन पोस्टिंग है। क्यों? इसमें जो साउथ ब्लॉक है ये डिफेंस मिनिस्ट्री वाले कब्जा करते जा रहे हैं और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का स्पेस कम होता जा रहा है, इसीलिए साउथ ब्लॉक से हट के मिनिस्ट्री वाले अपना अलग बिल्डिंग बना लिए हैं। अब मेन पोस्टिंग यहाँ होती है, ठीक है। शास्त्री भवन में कुछ पोस्टिंग है, पटियाला हाउस में भी कुछ पोस्टिंग है, ठीक। और तीसरी चीज, ये लास्ट चीज, कि इसमें आपकी पोस्टिंग रीजनल पासपोर्ट ऑफिसेज में भी हो सकती है, जो हर कन, हर स्टेट के कैपिटल में होती है। कई बार कैपिटल में नहीं भी होती है, जैसे यूपी में लखनऊ में भी है और इलाहाबाद में भी है, और हो सकता है एक आध जगह वहाँ हो सकती है, लेकिन उसके लिए आपको जैक लगाना पड़ेगा। इसकी पोस्टिंग आसानी से नहीं होती। क्यों? क्योंकि इसमें मिनिस्ट्री ऑफ इंटरनल अफेयर्स वालों की पोस्टिंग होती है यहाँ पे, इंटरनल अफेयर्स। तो एक्सटर्नल अफेयर्स वाले बहुत कम जाते हैं, अगर आपका जुगाड़ होता है तभी आप जा पाते हैं, फ्रैंकली स्पीकिंग, ठीक, नहीं तो नहीं होती है। अब देखो ट्रेनिंग की अगर बात करें एक्सटर्नल अफेयर्स में जाने के बाद, तो ऐसा नहीं कि ज्वाइनिंग के तुरंत बाद कोई ट्रेनिंग होगी, नहीं, कुछ टाइम आप जॉब करेंगे, उसके बाद पाँच दिन की ट्रेनिंग होती है। कहाँ पे? फॉरेन सर्विस इंस्टीट्यूट में, जो कि जेएनयू के अंदर काम करता है। ये हौज खास के पास है, हौज खास बड़ी फेमस जगह है दिल्ली में, उसके पास है ये। यहाँ मेट्रो स्टेशन नहीं है तो जाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन पाँच दिन का ट्रेनिंग होगा, वहाँ ऑडिटोरियम में ट्रेनिंग होती है, आराम से बैठिए, आधा सोइए आधा ट्रेनिंग कीजिए। और इसके अलावा खाना बहुत अच्छा मिलता है ट्रेनिंग में, ठीक, मुश्किल नहीं होता, बहुत आसान होता है, लोग मज़े करते हैं। इनफैक्ट जब आप जॉब कर रहे होते हैं, दो तीन महीने की जॉब हो जाती है, जॉब से बोर हो जाते हैं, तो अच्छा जो है पिकनिक हो जाता है सबका, ठीक है। और चीज़ें सीखने को मिलती हैं, सारा एफ आर रूल्स वगैरह सब इसी में पढ़ाया जाता है, क्या कैसे है। पाँच दिन की होती है, कोई हार्ड, बहुत हार्ड ट्रेनिंग नहीं होती है, ठीक। अब जब कोई स्लाइड मिस हुई नहीं, ठीक है। अब जब पोस्टिंग अब्रॉड होगी तो दो जगह आपकी पोस्टिंग होगी, या तो एम्बेसी में पोस्टिंग होगी या तो कॉन्सुलेट में। अब देखो क्या अंतर होता है दोनों में, एम्बेसी क्या है, कॉन्सुलेट क्या है। जैसे हमारे देश में दूसरे देश की जो एम्बेसी है वो कहाँ पे है, दिल्ली में है, लेकिन उसका कॉन्सुलेट कहाँ पे है, मुंबई में भी है। क्यों? अब मान लीजिए यार कोई केरला है, मान लो कोई अमेरिका वाला केरला आया है घूमने, उसको कुछ काम हुआ अपनी एम्बेसी में तो उसको भाग के दिल्ली जाना पड़ेगा केरला से, इसलिए कुछ जगह इंडिया में काउंसलेट खोल देते हैं अपने देश के नागरिकों के सुविधा के लिए। तो जैसे मुंबई में खोला हुआ, हो सकता है एक आध जगह और हो, चेन्नई वगैरह में, उसके बारे में आइडिया नहीं है मुझे।
तो जब कंट्री बड़ी होती है तो अपने देश के लोगों को सुविधा देने के लिए दो तीन जगह ऑफिस खोल लेते हैं। तो एक मेन ऑफिस होता है वो एम्बेसी होती है, बाकी दो तीन स्टेट में होता है, दो तीन सिटीज में होता है वो काउंसलेट होता है, ठीक है। तो कैसे पोस्टिंग होती है यहाँ पे, देखो जब आप सर्विस में होंगे तो टाइम टाइम पे वैकेंसीज रिपोर्ट होती हैं अलग अलग कंट्रीज से कि यहाँ पे लोगों का टेनर पूरा हो गया, दूसरी कंट्री में जा रहे हैं या नई वैकेंसी क्रिएट हुई है, तो कंट्री से वैकेंसी आती है, ठीक। उसमें से आपके पास सबके मेल पे आता है, कई बार नहीं भी आता है, लोगों एक दूसरे से कम्युनिकेट करके जान जाते हैं। फॉर्म निकलता है, उस फॉर्म में से जो जो कंट्री दिया रहता है अपनी चॉइस के तीन कंट्री सेलेक्ट कर लीजिए और फॉर्म भर के दे दीजिए। उस तीन में से एक कंट्री आपको मिल जाएगा। अगर उस तीन में से आपको एक कंट्री ना मिलकर कोई और कंट्री देते हैं तो आप जाने से मना कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको उस तीन में से कोई कंट्री आपको दी गई है और आपने तब मना कर दिया तो आप बार हो जाएंगे, आपको बार कर दिया जाएगा फॉरेन पोस्टिंग से, आपको फॉरेन पोस्टिंग से डीबार कर दिया जाएगा कुछ टाइम के लिए। लेकिन उसमें भी अगर आप जाके रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट कर लें तो हो जाता है, कोई ऐसा है नहीं, ठीक है। वो इंटरनल चीज़ें हैं, आप जब रहेंगे तो जान जाएंगे। तो तीन चॉइसेस दी जाती हैं, ये हो गया, ठीक है। अब कंट्री का हमने बता, हम बता चुके हैं आपको कि क्लासिफिकेशन क्या होता है, A plus, A B C and hard C, ठीक। इसके बारे में हम बात, बात करेंगे अभी अगली स्लाइड में। देखो वैसे तो किसी भी कंट्री में आपको तीन साल के लिए भेजा जाता है, लेकिन हार्ड सी कंट्री में डेढ़ से दो साल के लिए भेजा जाता है, ठीक, क्योंकि वहां मुश्किल होता है। जैसे अफगानिस्तान में अक्सर देखोगे इंडियन काउंसलेट के बगल में बम गिर गया, ये गिर गया, वो गिर गया, हमला हो गया, ठीक, मुश्किल होता है, इसलिए डेढ़, डेढ़ से दो साल के लिए भेजा जाता है। जब तीन साल बाद आपका टेनर पूरा होता है तो किसी और कंट्री में वैकेंसी निकलती है, अगर आप भरते हैं और मिल जाता है तो आप डायरेक्ट जा सकते हैं, इंडिया आने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट दूसरे कंट्री में जा सकते हैं, या इंडिया वापस भी आ सकते हैं, इंडिया वापस भी आ सकते हैं, है ना। और हार्ड सी कंट्री में अगर आपकी पोस्टिंग होती है तो आप डेढ़ साल से दो साल बाद ही आ सकते हैं। लेकिन कुछ हार्ड सी कंट्रीज हैं जैसे पाकिस्तान हो गया, तो यहाँ कहने को हार्ड सी है लेकिन लोग तीन से साढ़े तीन साल भी रह जाते हैं। इस कंट्री की और एक और अच्छी बात है, यहाँ पे कैंटीन है इस्लामाबाद में, तो लोगों को खाना नहीं बनाना पड़ता। तो ये जो है बहुत सारे लोग इसको सेलेक्ट करते हैं। जैसे पंजाब का कोई रहने वाला है, उसको अगर इस्लामाबाद मिल गया तो उसको तो घर मिल गया, हर तीसरे दिन वो चला आ रहा है और सैलरी ढाई लाख पा रहा है, है ना। तो ये कुछ मिस होते हैं। जैसे लोग सोचते हैं इस्लामाबाद क्यों जाएंगे, नेपाल क्यों जाएंगे। अब गोंडा या बहराइच का कोई रहने वाला नेपाल मिल गया तो हर हफ्ते चला आ रहा है घर पे और ढाई लाख रुपए सैलरी ले रहा है। उसी तरह केरला का या तमिलनाडु का रहने वाला है, उसको श्रीलंका मिल गया तो उसके साथ भी वही है, है ना, सैलरी अच्छी पाएगा और हर दूसरे तीसरे महीने घर भी आता रहेगा।
और कुछ हार्ड सी कंट्री है जैसे नेपाल, यहाँ पे तीन साल की पोस्टिंग होती है, डेढ़ से दो साल नहीं। तो ये कुछ एक्सेप्शंस रहते हैं, वो कंट्री वाइज वेरी करते हैं, वो जब आप रहेंगे तभी आप जान पाएंगे आपकी पोस्टिंग होगी तब। और एक और बात जो सबसे बड़ा मिथ होता है, लोग पूछते हैं कि उसमें फॉरेन जाना ही पड़ेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं, फॉरेन नहीं जाना पड़ेगा। अगर आप चॉइस नहीं देते हैं तो आपको कोई भी ज़बरदस्ती नहीं भेजेगा, आप सारी ज़िंदगी दिल्ली में ही रह सकते हैं। लेकिन फिर बात आती है कि अगर फॉरेन जाना ही नहीं तो MEA क्यों लेना, दूसरा मिनिस्ट्री ले लो अगर सारी ज़िंदगी नहीं जाना है, ठीक है। और एक बात जो मिथ है, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि तीन साल की सर्विस होने के बाद ही आपको अब्रॉड पोस्टिंग मिलती है, ऐसा भी नहीं है। आपको जैसे मैं जब छोड़ के आया था तो आठ महीने की सर्विस थी और उसमें लोगों को अब्रॉड भेज रहे थे। क्यों? क्योंकि जैसे ही हमारा आउटरीच बढ़ रहा है, अलग अलग कंट्रीज़ के साथ इंटरेक्शन बढ़ रहे हैं, तो नए नए एम्बेसीज खुल रहे हैं, वहाँ लोगों की ज़रूरत पड़ रही है, नई नई वैकेंसी क्रिएट हो रही है, तो लोग आठ महीने, सात महीने, छः महीने सर्विस वाले भी भेजे जा रहे हैं। दूसरी चीज़, बहुत सारी दिल्ली दिल्ली के लोग सेलेक्ट हो गए हैं तो वो दिल्ली में ही रहना चाह रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, उसके कारण भी छः सात आठ महीने में वैकेंसी क्रिएट हो जा रही है, तब लोग भेजे जा रहे हैं, ठीक है। हाँ, फॉरेन पोस्टिंग से पहले आपकी एक महीने की रिगरस ट्रेनिंग होगी, इसमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी और उन चीज़ों में एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सिखाई जाएगी वो है उस कंट्री की लैंग्वेज। तो ये थोड़ा मुश्किल होता है सीखना, लेकिन मुझे नहीं लगता आज तक किसी को लैंग्वेज के कारण रोक लिया गया हो, सब सीख जाते हैं, उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि जिस भी कंट्री की में आपकी एम्बेसी होती है वहाँ के लोकल लोगों को भी हायर किया जाता है। जैसे आपने एक मूवी देखी होगी बजरंगी भाईजान, जिसमें वो पाकिस्तान एम्बेसी पे हमला कर देते हैं, फिर वो कहते हैं पाकिस्तानी बाहर जाओ, तो वो कहता है अरे यार मैं इंडिया का हूँ। तो पाकिस्तानी एम्बेसी में जब इंडिया में है तो वहाँ इंडियन भी काम करते हैं। उसी तरह इंडियन एम्बेसी अगर अफगानिस्तान में है तो वहाँ अफगानिस्तान के लोकल लोगों को भी लिया जाता है, या चाइना में है तो वहाँ चाइना के लोकल लोगों को भी हायर किया जाता है, ठीक है। तो ये लैंग्वेज आपको सीखनी पड़ती है, सब लोग सीख जाते हैं। जब आप फॉरेन में पोस्टेड होंगे तब आपकी जॉब प्रोफाइल क्या होगी, बहुत लोग पूछते हैं ये। तो जॉब प्रोफाइल यार आसान होगी, जो ये काम यहाँ करते हैं नोटिंग ड्राफ्टिंग वही वहाँ भी करेंगे। वहाँ कुछ चीज़ें और करनी पड़ सकती है, जैसे पासपोर्ट काउंटर पे बैठना पड़ सकता है ना, आपके कंट्री वाले की किसी पासपोर्ट में कोई इशू हो गया तो उसको रिजॉल्व करेंगे आप। दूसरा अकाउंट सेक्शन जहाँ से सबकी सैलरी वगैरह बनती है वहाँ पोस्टिंग हो सकती है। तीसरा एडमिनिस्ट्रेशन पोस्टिंग हो सकती है, सब जितने भी एम्प्लॉय हैं उनका सर्विस बुक वगैरह मेंटेन होता है जहाँ पे, वहाँ पे आपको देखना पड़ सकता है। बाकी नोटिंग ड्राफ्टिंग वही सिंपल, एम यूज़ एम ओ यूज़ वगैरह मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन होते हैं दो कंट्रीज़ के बीच में, वो आप ड्राफ्ट करते हैं, आपका सुपीरियर आपको गाइड करता है, आप बनाते हैं उसको, यही सब चीज़ें हैं। आसान जॉब होती है, जॉब वाइज तो बिल्कुल मुश्किल नहीं है ये, ठीक है। आगे चलते हैं।
एकोमोडेशन, अगर इंडिया में पोस्टिंग होती है और दिल्ली में आपकी पोस्टिंग मिली है, जो कि ज़्यादा चांसेस वही हैं, तो द्वारिका में इसका फ्लैट होता है, वो आपका इंटाइटलमेंट टू बी एच के होता है। दो दो कमरे रहेंगे, एक बड़ा सा हॉल रहेगा और दो बाथरूम रहेंगे, डाइनिंग टेबल रहेगा। जबकि वहीं फॉरेन में जब आप पोस्टिंग होंगे तो आपको थ्री बी एच के मिलेगा, तीन कमरे रहेंगे, दो बाथरूम, एक डाइनिंग रूम रहेगा, फुल्ली फर्निश्ड रहेगा, आपको कुछ भी खरीदना नहीं है, ठीक है, सब कुछ आपके पास रहेगा। एसी लगे होंगे हर कमरे में, गीजर लगा होगा, टीवी, रेफ्रिजरेटर सब कुछ एकदम फिट रहेगा, बहुत फर्स्ट क्लास क्वालिटी का। और देखो इसमें एक और चीज़ है, जिस भी कंट्री में आपकी पोस्टिंग है वहाँ के राजधानी के सबसे पॉश एरिया में रहेंगे, ठीक है। तो इसका एक ड्राबैक भी है, आप नौकर नहीं लगा पाएंगे, है ना। पॉश एरिया में नौकर कहाँ मिलते हैं, और मिलते हैं इतने, इतने महंगे मिलते हैं कि वो आपकी सारी सैलरी उसमें जाएगी। तो आपको खाना खुद बनाना है, एकोमोडेशन आपको गवर्नमेंट देगी, खाना आपको खुद बनाना है, ठीक। वही खाने का खर्चा आपका मेन खर्चा होता है, क्योंकि एकोमोडेशन आपका बच जाता है। इसीलिए जो लोग कहते हैं कि इसमें सैलरी ज़्यादा होती है तो खर्चा भी ज़्यादा होती है, वो गलत बात है। क्यों? मेन खर्चा एकोमोडेशन का होता है, वो आपको गवर्नमेंट दे देती है, ठीक है। तो आपका बहुत बड़ा अमाउंट बचता है, बहुत बड़ा। दूसरी सर्विस में आप सोच भी नहीं सकते, ये लिटरली आप यकीन मानिए, ठीक। दूसरे पर्क्स जो है इसमें है वो ये है कि आप ऐसे लोगों से मिल सकते हैं जिनको आप टीवी में देखते हैं, ठीक। कुछ लोगों का ये चार्म होता है, दुनिया घूम सकते हैं, अलग अलग कंट्रीज, पेरिस में पोस्टिंग हो गई, फ्रांस में पेरिस घूम सकते हैं, उसके पहले आपने टीवी में केवल देखा है। ऑस्ट्रेलिया में पोस्टिंग हो सकती है, मेरा मित्र जोहान्सबर्ग में है, एक ऑस्ट्रेलिया में, एक पेरिस में भी है, एक रियाद में है, ऐसे ऐसे करके अलग अलग कंट्रीज़ में है। दूसरा ये है कि चिल्ड्रन एजुकेशन का जो पूरा खर्चा होगा, अगर आपका चाइल्ड है तो गवर्नमेंट देगी। कई बार वो लाखों में फ़ीस होती है, जैसे मेरा एक दोस्त रियाद में है, वहाँ पे अमेरिकन स्कूल है, उसकी एक महीने की फ़ीस दो लाख रुपए है अमेरिकन स्कूल की, वो गवर्नमेंट आपको देगी। यहाँ आपको दो लाख रुपए कौन देगा, कोई नहीं। मेडिकल का खर्चा पूरा आपको गवर्नमेंट देगी, उस कंट्री के बेस्ट हॉस्पिटल में आपका ट्रीटमेंट होगा, जो भी खर्चा लगेगा गवर्नमेंट देगी, ठीक। और आने जाने का कई बार लोग पूछते हैं, तो आने जाने का ऐसा है कि जब पहली बार आपकी पोस्टिंग होगी तो आपको एक फेयर जाने का, फॉरेन में जाने का मिलेगा, और लास्ट में जब आप लौटेंगे तब एक फेयर आपको मिलेगा, बीच में एक फेयर आपको मिलेगा, मतलब इधर से आए उधर से गए वापस आए, और बीच में एक बार आने जाने का गवर्नमेंट देगी। अगर हार्ड सी कंट्री पोस्टिंग है तो बीच में तीन बार आने जाने का देगी, और एक बार शुरू में एक बार लास्ट में लौटने का देगी, ठीक है। ये चीजें हैं। और प्रमोशन देख लीजिए इसमें कहाँ तक होता है। Assistant Section Officer से आप आएंगे, फिर सेक्शन ऑफिसर अड़तालीस सौ ग्रेड पे बनेंगे, फिर सेक्शन ऑफिसर चौवन सौ ग्रेड पे बनेंगे, फिर अंडर सेक्रेटरी, फिर डिप्टी सेक्रेटरी, फिर डायरेक्टर, यहाँ तक आप आएंगे। उसके बाद की ये हिरार्की होती है ज्वाइंट सेक्रेटरी। ज्वाइंट सेक्रेटरी ही किसी भी कंट्री का एम्बेसडर बनता है। जो टीवी में आप देखते हैं कि इस कंट्री के एम्बेसडर आए हैं वो इस रैंक के होते हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरी। तो आप एम्बेसडर से एक रैंक नीचे रह जाएंगे। लेकिन काउंसलेट जनरल में जो काउंसलर जनरल होता है वो अक्सर ये होता है, कई बार ये भी होता है, लेकिन ये भी होता है। तो आप काउंसलर जनरल बन सकते हैं। दूसरी चीज, जैसे छोटी कंट्रीज है नामीबिया ये सब, जिससे हमारा इंटरेक्शन कम है, तो उसमें डायरेक्टर लेवल का अधिकारी भी एम्बेसडर होता है। तो अगर आपकी पोस्टिंग छोटी कंट्री में हो जाती है ड्यूरिंग डायरेक्टर, तो आप वहाँ के एम्बेसडर होंगे और आप अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे, ठीक। और ये बड़ी बात होती है। अब आते हैं आगे पे, मिथ्स एंड फैक्ट्स। विदेश में सैलरी ज़्यादा तो खर्चा भी ज़्यादा, इसके बारे में मैं अभी बात कर चुका हूँ कि ऐसा नहीं है। मेन खर्चा एकोमोडेशन का है, वो आपको गवर्नमेंट दे देती है, आपका बड़ा अमाउंट बच जाता है, बशर्ते कि आपको अय्याशी का शौक नहीं है ना, रोज़ जो है लुटा रहे हो कहीं जाके इस तरह। और कई सवाल मुझसे पर्सनली पूछे गए, आपने क्यों छोड़ा यार, ये पर्सनल रीज़न है, बहुत बहुत पर्सनल रीज़न है, मेरे घर में कोई नहीं था मेरे पेरेंट्स को देखने वाला, इसलिए मैं यहाँ पे छोड़ के आ गया, उनकी तबीयत नहीं ठीक रहती। और एक लोगों ने पूछा है कि क्या विदेश मंत्रालय में रहते हुए तैयारी कर सकते हैं। यार ये देखो डिपेंड करता है किस सेक्शन में आपकी पोस्टिंग है, ठीक। कई सेक्शन में काम ज़्यादा होते हैं, जैसे मुझे जब मैं पहली बार ज्वाइन करने गया तो साउथ ब्लॉक भेज दिए, एक एनजीओ सेक्शन था इंटरव्यू के लिए, वहाँ मैं गया तो उन्होंने पूछा सैटरडे संडे काम कर सकते हो, मैंने कहा बिल्कुल नहीं कर सकता, तो उन्होंने मुझे नहीं लिया, वहाँ सैटरडे संडे भी काम करना था, ठीक। फिर मैं वापस आ गया, जवाहरलाल नेहरू भवन स्टेट डिवीजन में पोस्टिंग हो गई। तो आपकी पोस्टिंग पे डिपेंड करता है, कहीं ज़्यादा काम है कहीं कम काम है। नॉर्मली ज़्यादातर सेक्शन में ठीक मॉडरेट काम है, ऐसा नहीं दिन भर आप लगे हुए हैं, ठीक है। तो आप चाहेंगे तो टाइम निकल आता है, ठीक है। और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं सप्लीमेंट्री वीडियो बना दूंगा या कमेंट बॉक्स में ही जवाब दे दूंगा। So hope you understand, thank you very much. Like, subscribe and share channel को कर देना। Thank you, bye bye.